हाँ बच्चों, मैं आप लोगों से बात कर रहा हूँ एडमिशन ऑफ अ पार्टनर में एक पर्टिकुलर टॉपिक की और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक की, जिसका नाम है ट्रीटमेंट ऑफ goodwill. देखिए बच्चों, जब भी कोई नया पार्टनर बिजनेस में आता है तो उसको दो चीज़ें कैश में लेके आनी पड़ती हैं। सबसे पहली चीज़ तो होती है कैपिटल, जो वो उसके अपने पास रहा करती है बिजनेस में, एंड सेकंड चीज़ जो वो लेकर आता है that is premium for goodwill, क्योंकि वो प्रॉफिट शेयर अपना अक्वायर कर रहा है from the old partners, and for that purpose he has to compensate the old partners with the amount of premium which he has to bring to get his share of profit in the firm. ये जो प्रीमियम फॉर goodwill वो लेकर आता है, इसको वो उन्हीं पार्टनर्स को बांट दे देता है जिन्होंने उसके लिए सेक्रीफाइस किया है, और ये पैसा उनको <clears throat> उनके सेक्रीफाइसिंग रेशियो में बांट दिया जाता है। याद रखिएगा, नया कोई भी जो नया पार्टनर होता है वो फर्म के goodwill के बेसिस का अपने शेयर के बराबर हिस्सा कैश में लेकर आया करता है, जिसको प्रीमियम फॉर goodwill के नाम से रिप्रेजेंट किया जाता है। अगर वो प्रीमियम का पैसा नहीं लेकर आएगा तो उसको वो खुद पैसा अपने कैपिटल अकाउंट या करंट अकाउंट से निकाल कर देना पड़ेगा to the sacrificing partners. That's why वो अपनी कैपिटल को डिडक्ट ना करना पड़े, इसलिए वो अलग से प्रीमियम फॉर goodwill लेकर आया करता है। तो इससे जुड़ी हुई एंट्रीज क्या-क्या होती हैं देख लीजिए बच्चों। जब नया पार्टनर आएगा तो कैपिटल लेकर आएगा, कैपिटल लाएगा तो बिजनेस में कैश बढ़ेगा और साथ-साथ उसकी कैपिटल बढ़ेगी। एंड आप लोग जानते ही हैं जब कैपिटल बढ़ती है तो क्रेडिट होती है, और जब कैपिटल बढ़ती है तो सॉरी कैपिटल बढ़ती है तो क्रेडिट होती है, और जब बैंक या कैश बैलेंस बढ़ता है तो वो डेबिट होता है। दोनों पे एसेट्स के इंक्रीज और लैब कैपिटल के इंक्रीज का रूल लग जाएगा। ठीक है बच्चों, अब जब नया पार्टनर, आ, आ, goodwill लेकर आता है, जिसे हम प्रीमियम फॉर goodwill कहते हैं, तो भी बिजनेस में कैश या बैंक बैलेंस बढ़ रहा है तो कैश या बैंक तो डेबिट हो जाता है और premium for goodwill account credit हो जाता है। हम इन दोनों एंट्रीज को मिला के एक साथ ही बना सकते हैं बच्चों, cash slash bank account debit to new partners capital account to premium for goodwill account, और चाहे तो अलग अलग भी बना सकते हैं। ठीक है बच्चों, फिर जैसा मैंने आप लोगों को बताया कि ये जो प्रीमियम का पैसा होता है, ये वो पैसा अपने पास नहीं रखता, इस पैसे को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है among the sacrificing partners in their sacrificing ratio. तो ये प्रीमियम फॉर goodwill अकाउंट तब तो क्रेडिट हुआ था जब वो नया पार्टनर उसको लेकर आया था, लेकिन जब इसको सेक्रीफाइसिंग पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है तब ये अकाउंट डेबिट हो जाता है और सेक्रीफाइसिंग पार्टनर्स के कैपिटल या करंट अकाउंट क्रेडिट हो जाते हैं। अब कैपिटल अकाउंट क्रेडिट होंगे या, अ, करंट अकाउंट क्रेडिट होंगे, वो इस बात पे डिपेंड करता है कैपिटल अकाउंट फिक्स्ड है या फ्लक्चुएटिंग। अगर कैपिटल अकाउंट फ्लक्चुएटिंग है, जो कि नॉर्मली रहा करते हैं, तो इनका कैपिटल अकाउंट ही क्रेडिट होगा, लेकिन अगर कैपिटल अकाउंट फिक्स्ड है तो इनके करंट अकाउंट क्रेडिट होंगे instead of the capital account. इस बात को ध्यान रखिएगा बच्चों। उसके बाद एक बात और ध्यान रखिएगा बच्चों कि <clears throat> जो भी ये प्रीमियम बांटा जाता है वो ओल्ड पार्टनर्स को उनके सेक्रीफाइसिंग रेशियो में बांटा जाता है, ठीक है, ना कि उनके ओल्ड रेशियो में, ना कि उनके न्यू रेशियो में। It is distributed in their sacrificing ratio, क्योंकि ये सेक्रीफाइस करने की ही कीमत है जो उनको प्रीमियम के टर्म्स में चुकाई जा रही है बाय the new partner, इसलिए इसको सेक्रीफाइसिंग रेशियो में ही डिस्ट्रीब्यूट करना चाहिए। वो अलग बात है कि अगर क्वेश्चन में सेक्रीफाइसिंग रेशियो की कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है तो आपको उनके ओल्ड रेशियो को ही उनका सेक्रीफाइसिंग रेशियो कंसिडर करना है, बट नॉर्मली ये पैसा जो बांटा जाता है वो उनके सेक्रीफाइसिंग रेशियो में ही बांटा जाता है, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है बच्चों। यहाँ पर मैं आपको लोगों को बच्चों एक बात और बताना चाहूँगा कि अगर कोई पुरानी goodwill अपीयर कर रही है in the balance sheet, then it's better कि उसको राइट ऑफ कर दीजिए। Write off old goodwill if appear और existed in the books, ठीक है बच्चों। उसको राइट ऑफ करने की एंट्री क्या होती है, देखिए वो goodwill जो है बैलेंस शीट में एसेट साइड अपीयर कर रही होती है। अगर आपको किसी एसेट को राइट ऑफ करना है तो उसे क्रेडिट करना पड़ेगा, तो goodwill अकाउंट तो क्रेडिट हो जाती है, क्रेडिट हो जाता है, और ओल्ड पार्टनर्स का कैपिटल या फिर करंट अकाउंट डेबिट हो जाता है, ठीक है। फ्लक्चुएटिंग है कैपिटल अकाउंट तो कैपिटल अकाउंट ही डेबिट होगा, फिक्स है तो करंट अकाउंट डेबिट होगा। और पुरानी goodwill ऐसा करने से राइट ऑफ हो जाती है। अब वो नई बैलेंस शीट में नज़र नहीं आएगी क्योंकि हमने उसको ख़त्म कर दिया, ठीक है। आमतौर पर पुरानी goodwill जो होती है, जो अपीयर कर रही होती है, वो परचेज goodwill होती है, बट क्योंकि हमने अब नई goodwill वैल्यूएशन कर ली है फर्म की, जिसके अंदर परचेज goodwill भी शामिल होगी, तो that's why it's better कि हम इसको जो है, आ, इस goodwill को हटा दें, क्योंकि वो ऑलरेडी जो है नई goodwill के अंदर परचेज goodwill भी शामिल है। तो that's why, वरना परचेज goodwill की डबलिंग हो जाएगी अगर इसको नहीं हटाएँगे तो, इतने अमाउंट से वो, वो जो है डबलिंग हो जाएगी, that's why. तो that's why it's better to write it off. और ये जो राइट ऑफ किया जाता है बच्चों, वो हमेशा in old ratio of the partners किया जाता है, ठीक है बच्चों, तो एक तरह से आप सीक्वेंस ध्यान रख लीजिए। अगर कोई पुरानी goodwill है तो सबसे पहले आपको उसको राइट ऑफ करना है from the books in old ratio. उसके बाद नया पार्टनर आएगा, कुछ लेकर आएगा, जिसके लिए मैंने एल वर्ड यूज़ कर लिया, एल फॉर लाना, जो कि वो कैपिटल लेकर आता है और एक प्रीमियम फॉर goodwill लेकर आता है। ये दो चीज़ें वो लेकर आता है, उसकी एंट्री बनाइए। फिर आप जानते हैं कैपिटल तो वो अपने लिए लेकर आया था, मगर प्रीमियम वो पुराने पार्टनर्स के लिए लेकर आया है, इसलिए जो बांटने वाला काम करेंगे वो सिर्फ प्रीमियम का लिए करेंगे और वो भी सेक्रीफाइसिंग रेशियो में। और जो राइट ऑफ वाला काम है ओल्ड goodwill का, वो जो किया जाएगा वो ओल्ड रेशियो में ही किया जाएगा, इस बात को ध्यान रखिएगा बच्चों। तो इस डब्ल्यू एल बी सीक्वेंस को ध्यान रखिएगा, राइट ऑफ लाना बांटना। ठीक है बच्चों, I hope आपको ये एंट्रीज समझ में आई होंगी और एडमिशन वाले चैप्टर में इसका बहुत बड़ा रोल है बच्चों, इस बात को ध्यान रखिएगा। Thank you बच्चों।